नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Jan Sandesh Times और मैं कीर्ति। इस साल बॉलीवुड का वनवास आखिरकार kartik aryan तोड़ पाए हैं। कार्तिक ने साबित कर दिया है कि बॉलीवुड में उनका जलवा कार्तिक पूर्णिमा के जैसा ही है। kartik aryan की शुक्रवार को रिलीज हुई फिल्म bhool bhulaiyaa 2 ने पहले ही दिन इतनी तगड़ी ओपनिंग ली है जितनी ओपनिंग साल के पांचवें महीने तक बॉक्स ऑफिस पर कोई हिंदी फिल्म सितारा नहीं ले पाया। इस साल की अब तक की सबसे बड़ी ओपनिंग हिंदी फिल्मों में अक्षय कुमार की फिल्म बच्चन पाण्डेय की रही है, जिसने रिलीज के पहले दिन 13.25 करोड़ रुपए कमाए थे। kartik aryan, kiara advani और तब्बू की फिल्म bhool bhulaiyaa 2 ने इस रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया है। जी हां, kartik aryan के अपने खुद के करियर की ये सबसे बड़ी ओपनिंग है। इससे पहले उनकी फिल्म लव आजकल ने 12 करोड़ रुपए की ओपनिंग ली थी। फिलहाल, अ, फिल्म bhool bhulaiyaa 2 पूरे देश में करीब 3200 स्क्रीन्स पर रिलीज हुई है। टी सीरीज की इस फिल्म के पहले दिन करीब 11 करोड़ रुपए की ओपनिंग लेने की उम्मीद जताई जा रही थी, लेकिन फिल्म के ट्रेलर और उसके प्रचार से फिल्म को मिले फायदे का नतीजा ये रहा कि फिल्म ने पहले ही दिन करीब 16 करोड़ 50 लाख रुपए की टिकटें बेच डाली। फिल्म की नेट कमाई पहले दिन की करीब 14.75 करोड़ रुपए बताई जा रही है। अनीस बज्मी निर्देशित फिल्म bhool bhulaiyaa 2 ने मार्च महीने में रिलीज हुई अक्षय कुमार की फिल्म बच्चन पाण्डेय के उस रिकॉर्ड को तोड़ दिया है जिसे साल 2022 की सबसे बड़ी ओपनिंग अब तक माना गया। बच्चन पाण्डेय के अलावा सिर्फ फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी ही ऐसी हिंदी फिल्म रही जिसने बॉक्स ऑफिस पर इस साल 10 करोड़ रुपए या उसके ऊपर की कमाई की। इस साल सबसे ज्यादा कमाई करने वाली हिंदी में बनी फिल्म अब तक द KashmirFiles रही है, जिसने बॉक्स ऑफिस पर कुल दो सौ बावन दशमलव नौ शून्य करोड़ रुपए की कमाई की। हालांकि इसका पहले दिन का कलेक्शन सिर्फ 3.55 करोड़ रुपए ही रहा, लेकिन kartik aryan की ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा रही है। आगे आने वाले दिनों में और कितनी कमाई करती है ये देखना अहम होगा। फिलहाल के बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।